तो फाइनली दोस्तों Android 14 का लेटेस्ट अपडेट मोटो एड्स 30 अल्टरा डिवाइस पे आज से अपडेट आना स्टार्ट हो चुका है जैसा कि यहाँ पे दोस्तों देख सकतो यह वाला है जो ना version ID अभी आपको देखने को मिलेगा जो कि है 34.52-21.7 यह करीबन 1.5 GB का डेटा है तो make sure करना है कि जब भी आप अपडेट करो फुल वन टाइम पे ही अपडेट करना है साथ मैं एक और चीज में बताना चाहूंगो देखो यह तो आज का अपडेट है देख सकतो 55 मिनिट पहले है और आपके डिवाइस पर आप देख लिए होगा बट मैंने इसके ओपर वीडियो बहुत ही पहले बताया था बना करके मैंने बताया था देख सकतो यह पोस्ट तीन महीने पूराना है आपके आखों के सामने तीन महीने पहले और बहुत टाइम पहले मैंने अपडेट दिया था अब यहां का जो वर्जन आइडी है देख सकतो सेम 1.5 जीविक आपको अपडेट है 34.52-21-1 और यहां पर भी देख सकतो जो पहले आया था जो टेस्ट वगरा हुआ था और उसके बाद में जो अभी फिक्स होने के बाद में यह जो वर्जन मिल रहा है आपके डिवाइस पर अभी देखने को मिल रहा है तो आप लोग भी इसको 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 तरह तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम्स वगरा है, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि कुछ एक हफते वेट कर लो, कुछ रिवीव वीडियो वगरा देखो, वरना हमारी चानल को सब्सक्राइब कर सकते हो, इसको पर मैं रेगलर अपडेट मैं आपको प्रॉइड प्रॉब्लम्स वगरा फिक्स हो जाएगा उसके बार में अपडेट कर लेना, वरना कल आज का अपडेट हो रहा है, तो पर्स 24 आर्ट में किस तरह से प्रॉब्लम्स दे रहा है, सारी चीजे में दोस्तों आपके लिए बहुत ही जल्द वीडियो लेकर आऊंगा, इसलिए इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी मुझे फॉलो करना चाहता है, तो लिंक इस इन दे डिस्रिप्शन आप फॉलो कर सकता है, और अगर आपने से किसी ने अगर आपने अपडेट कर लिया, तो कॉमेंट सेक्शन में आपका कैसा एक्स्पिरेंस है, क्या प्रॉब्लम द झरूर्डेक